जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं महिलाओं में होने वाली एक गंभीर समस्या के बारे में, वेजाइनल डिस्चार्ज जिसे Leucorrhoea भी कहते हैं। और जैसे कि Leucorrhoea की समस्या में डॉक्टर कौन कौन सी दवा देते हैं, कौन सी दवा कितने दिन तक लेना है, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको देंगे हिंदी में। इस वीडियो में जो Leucorrhoea की समस्याओं में जो महिलाओं को सफ़ेद पानी आता है, उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा जो दवा दी जाती है उसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी बताएंगे आपको। कौन सी दवा डॉक्टर के द्वारा दी जाती है, उसको खाना कैसे है, उसका डोज क्या होता है, कौन सी दवा किस सिचुएशन में दी जाती है, इसकी पूरी डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। Leucorrhoea महिलाओं के जननांगों से जुड़ी हुई यह एक प्रकार की बीमारी है। इस प्रकार की बीमारी को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा जो पर्टिकुलर दवाइयाँ दी जाती हैं वो कौन कौन सी दवा होती है, चलिए जान लेते हैं। Leucorrhoea की समस्या में डॉक्टर के द्वारा जो मुख्य रूप से एंटीबायोटिक दवा दी जाती है वो हमारा पहला मेडिसिन हो सकता है मेट्रोनिडाजोल 400 mg का टेबलेट। और जैसे कि इस मेडिसिन के सपोर्टेड के साथ में जैसे कि कुछ डॉक्टर डॉक्सीसाइक्लिन 100 mg देते हैं या फिर कुछ डॉक्टर सिफेक्सिम 400 mg का टेबलेट देते हैं। ओफ्लॉक्सासिन या फिर डॉक्सीसाइक्लिन दोनों में से किसी एक मेडिसिन को दिया जाता है। और जो अगला एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है वो सिफेक्सिम होता है। और जैसे कि नेक्स्ट यानी अगला मेडिसिन की बात की जाए तो वो एंटीफंगल मेडिसिन होता है। इसमें जैसे कि फ्लूकोनाजोल डेढ़ सौ एम जी का टेबलेट दिया जाता है और इसमें कोट्रीमोक्साजोल वेजाइनल टेबलेट दिया जाता है। इस प्रकार से कोमोपिक बनाकर डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। जैसे कि अब बात करते हैं ये टेबलेट होता है जो डॉक्टर के द्वारा कितनी मात्रा में बना करके दिया जाता है, चलिए जान लेते हैं। जिसमें जो हमारा एंटीबायोटिक मेडिसिन है डॉक्सीसाइक्लिन हंड्रेड एम जी और मेट्रोनिडाजोल चार सौ एम जी का टेबलेट, ये दोनों मेडिसिन यानी सात से चौदह दिन तक सुबह और शाम खाना खाने के बाद में खाने के लिए सलाह दिया जाता है। सात से चौदह दिन तक ये दवा चलता है। और जैसे कि कुछ डॉक्टर डॉक्सीसाइक्लिन की जगह ओफ्लॉक्सासिन देते हैं। और दूसरा है जो एंटीबायोटिक के साथ एंटीफंगल का किट बना करके देते हैं, वो सिफेक्सिम 400 mg का टेबलेट होता है। या तो 200 मिलीग्राम का आपको दो टेबलेट देंगे या फिर 400 मिलीग्राम का एक टेबलेट देंगे। और इसके साथ में फ्लूकोनाजोल का डेढ़ सौ एम जी का आपको एक टेबलेट देंगे। जैसे कि सिफेक्सिम और फ्लूकोनाजोल टेबलेट ये आपको एक साथ में एक टाइम खाना खाने के बाद में लेना होता है। और जैसे कि जो लास्ट दवा है एंटीफंगल, जैसे कि ये है हमारा कोट्रीमोक्साजोल वेजाइनल टेबलेट। जैसे कि ये एक टेबलेट वेजाइना के अंदर रखना होता है रात को सोते समय। और जैसे कि कई महिलाओं में ज़्यादा दिक्कत रहता है तो डॉक्टर के द्वारा इसे तीन से लेकर पाँच दिन तक इस्तेमाल करने के लिए सलाह दी जाती है। जैसे कि हम एक बार आपको फिर से बता देते हैं, जो हमारा एंटीबायोटिक मेडिसिन में डॉक्सीसाइक्लिन हंड्रेड एम जी का और मेट्रोनिडाजोल चार सौ एम जी का टेबलेट, ये दोनों आपको सात से चौदह दिन तक लेना होता है सुबह और शाम खाना खाने के बाद में। और जैसे कि जो हमारा किट बना के दिया जाता है वो एक एक ही बार लेना होता है। जो लास्ट वाला है कोट्रीमोक्साजोल वेजाइनल टेबलेट, इसे एक टेबलेट रात को सोते समय वेजाइना के अंदर रखना होता है। ये तीन से लेकर पाँच दिन तक दिया जाता है डॉक्टर के द्वारा यूज़ करने के लिए। डॉक्टर के द्वारा जब Leucorrhoea की समस्या में जो दवा दी जाती है उसके बारे में हमने आपको बताया है। अगर इसके अलावा को और भी आपको दिक्कत कोई परेशानी तो अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्ज़ी से उपयोग ना करें।